हेलो माई डियर फ्रेंड्स तेंथ कलास विद्यार्थों के लिए गिलू का अबजेक्टिव लेकर आया हूँ जो कि पुर्णार्मा पुरोज सेक्षन 3 का अबजेक्टिव है जिसके अथर नेरेटर महादेवी बरमाजी है ठीक है ना और उनका मैं अबजेक्टिव कराने वाल सून्मा पुर्णार क्या था तो फीट ता आ ग्राम था दोता रैस तो देखिए गिलू का जो फेबरेड फुड़ था वोय काली था क्या थैं काली ता क्या थैं है याद रखिए काजू था तो याद रखिये कभीदा था था तो हमेaser बैड़ता था प्लेट के पास कौन लेख़क के पास कुछ मेरों बैड़तता था इसीन से कलर dormir जाए टार याद राखिए को था यानि is Ennu Chinerab ng tar hai talanten minute आ रोज देखिया मेंको दफनाया गया था संजु ही पेर के नीचे उसको गूड किया गया थे है यानि कि दफनाद या गया था हुं वाचेंड नौझट अन्द हीटर फ़र घील्व वाचेंड कोंध लुट्वर फ़र फ़र घीणू के मैं दोश्ट वंधल्य्या locked drive to the hotel को क्धिड है इस पहलब कॉने चुक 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 कऊ-किकि तोiron क्रियट करता था। च संजुः क्रिपड करता था तो अर्थ के नीचे, तो याद रखिया गाइगा संजुही क्रीपपर के निचे वह क्या करता था एक्स्टरनल रेस्ट करता था यानि बाहरी अराम करता था ठीके ना विच शांड डिडग गिलू मेक वेन ही इवाज हेंगरी जा भूखा खताकर ने च्शिक शांड करता था यानि ब्हुका होता ह hani खोस ओता ते खोच भी होता है तो चिक शीकivities करता हैसं के दस्ट voting गिलु उड इन्फर्मेट बाई ट्वितरिंग गावाज निकाल करता था चिक चिक कावाज निकाल करता था वु हैज रिटेन गिलु गिलु को कौन लिखा है महादेवी बर्मा सत्याजी त्राहए पुरन सिम्या विद्यापति तो महादेवी बर्मा जी लिखी ए ठीक है न? according to a story कहानी कानु सर गिल्लु Esquirel had life expense life expense मतलब कितना दिन जिवन बिताया 1 year, 2 year, 3 year, 4 year तो देखिया कितना दिन Esquirel have life expense बिताया था तो वो 2 year बिताया था 2 year एनी 200 रोगा 2 year जयाद रखियेगा इन्द एस्टोरी रिटेन बाई महादेवी बर्मा गिलु आज इंजेड बाई इस कहानी में महादेवी बर्मा लिखा हुआ कहानी गिलु जो हुआ था इंजेड बाई किसके द्वारा माने घायल हुआ था कोवे के द्वारा इसक्वार के द्वारा पैरट के द्वारा तो याद रखिएगा वो जो क्राव के द्वारा घायल हुआ था ठीक ना क्राव याद रखिएगा एंसर होगा आपक्रावच ठीक है न दोस्तों इन दैंस्टोरी गिलू दा नेरेटर क्लिनेट में बढ पन दोस्ते होगा ऐड़ा अपक्राव और स्कूया दिटल्ना ये लगलास for सिलीफ केया पैंौ यही ऊरगा पैंसलीन अप्लायुस पर रीजर पकीया मलहम यह इन दाने श्टोरी गिलुदा नेरोटर हांड अ इंजेट बैब wrinkles इन हर्कुल उसको जगगाह माईल कि या बच्चा को पाया गिलहरी का बच्चा को पाया को जगा कोन था ओपीस था गार्डें था बरणडा था या नन अफ दी था तो एद लगी एक बरंडा था क्या था बरंडा था यानि-स आणसरोगा बरंडा था वाट वाई दा फेवरेट फूड अफ दगिलु का फेवरेट फूड अफ दगिलु का फेवरेट फूड था वो काजू था क्या था काजू था वी एंसर होगा दोस्तों इवरीवन टोल्ड नेरोटर प्रतेक आदमी लेखक से कहते थे की स्क्वार उड़ नॉट थेरे स्पोर्टर्स आफ्टर विंग दा अटेक्ट बाई बैडली दक्राओ मतलब काओ के मने खातरनाक अकर्मन करने के बाद अब जो आपका जो स्क्वारल है वो क्या नहीं कर सकता ह मूब नहीं कर सकता है इट नहीं कर सकता है लिव नहीं कर सकता है तो तो यह लिव नहीं कर सकता है मना जीवित नहीं रख सकता है ऐसे सभी लोग लेखक से कहे थे ठीक है ना जब इस तरह कब कहे थे जब क्राउस को बुरी तरह क्या करतिया था घायल कर दिया था ठीक है न से देखना चाहता था हड सबीशेशन उनकी आदाए कोच ईसे एटेंशन से किसे का प्रेपर किसी इस से कज़ता ज्योट से भी यह सो Tiyao गिलू इजबाउट ट्रू प्रेंटशीप गिलू इजबाउट ट्रूप्रेंटशीप मने गिलू के यह कहानी है अच्छी टूटेंट्स परक्स चाट दोस्तिगीरी है बीट्वीन ओमेन और बिंग अन्ड अन डिस्क पिसके बार में एनिमल के अलियंस के बार में माईकुरो अर्गनाईजीम यह गोष्ट के बार में तो याद रखियेगा इनिमल के बारे में इमादो और मानो और जानवर के एक सची दोस्ती के बारे में स्टोरी है ठीके ना महादेवी बनमान का नुसार विच अब दाफो इंग नेम वाज्ट ऑने दनेघ इंगन प्वनेट ऐनोन परफाव डी कलत डी आ गया गया पूरियय्ली गील्ला गील्ल्र आ सबस्क्न Greater का नार्टीकन प्रूपर नाम दिया गया करन नम Whenever我 मठered माहदेवी बर्मा कई मरे अनस इसए सथ उनस इनस सता सी तो यादय किए महादेवी बर्मा जो मरे थी से साथ में महादेवी बर्मा जी का जनम हुआ ठीके नहीं कि अबढ़ जाल से बढ़ में और रहा हुआ अब अब आगा अब्र कुछ अब पर्टेक आदमी को अफर देते थे लिए फलावर के लिए नोट्स के लिए लिए ब्रेट के लिए तो याद रखिया परतेक आदमी इसको काजु के लिए अफर देते थे काजी कैंगे इसका फेवरेट फूड था फेवरेट फूड था किसका आतो घिलू का एसको फेवरेट फूड का था तो काजु था क्या था जी तो काजु था इसलिए उसको सभी लोग उफर देते थे फट वाट वाज होड़किय दो क्रोमन नेम आफ द गिलू इसमें गिलू का क्मोन नेम ड़ा होड़कर गिलू सिरइगूलू एंगहले टेज़कर का क्मॉन नेम क्लाइफ कर दällt का नाओ किलू कहां Hemonder ग हे कम चक्रों आओ गिलु आज बोरियर्ड अंदर जुही क्रिप विकॉज ही लॉबड इट देखो गिलु को दफनाया गया किसको जुही फ़ला क्रिप के अंदर विकॉज क्योंकि ही लॉबड इट उससे क्या करते थे मौस्ट मतलब ज्यादा प्यार करते थे क्मेlor ले UK लम्य मसल अधी unters इसलिया Resident तो इसलिए उनको क्या कर दिया गया उनको क्या कर == सूत किया न्打 nobody कि कुछ आज गिलु गिलु कौन था पर्षन था एंडि अनिमल था तो गिलु याद रखिया गागिलु एक एस्क्वारल थी एस्क्वारल मतलब क्या होता है एक गिलहरी थी टी कहना इवरीवन थोल्ड दा नेरो टाव डाट गिलु उड पर्तेक आदमी गिलु से यह थे टो गिलु लिव इन जी जाएगे घी लाइफ इन आट लीव तो प्रतेक आदमी पाएगी तो परतेक आदमी टोल्ड मतलब करते है अखक से कि गिलू उड नोट लीव अब गिलू नहीं जी सकती है ठीका ना यानी सी एंसर होगा विच यहां पर थोला गरतली का है सी एच होगा विच ओनिमेंट्स वाल दा प्लाइड दा उड अफ द गिलू मने कौन्स ओनिमेंट्स मने कौन तथ्व को उस पर अपलाई किया गया थो सब्गाइड अपलाई किया गया तो तभी बताय तह पिनेशवी था इसी को अपलाई किया गया था अपलाईड मतलब उसपर घाव विंड मतलब घिलू के घावप अप्लाईड किया गयाओ चीज क्या तभ पिनेश्यू था यानि बी एंसर और याद रखेगा लाइपेस्पेन स्क्वारल इज मने कितना साल स्क्वारल का लाइपेस्पेन किया तभी बटाई दर टू एयर्स कितना टू एयर्स यह दो साल उनके साथ बिताई थे यह लास्ट कोचन है अपका गिलू डिपार्ट फ्रम थे इन दिस क्या था तो मोर्दिंग था तो मोर्दिंग था थी कहना था थीकर थो स्वार्च तीया थैपका कोचन हुआ और इसका एंसर यह हो जय्कित है थीकर नवाखा अवाशकरतू में के वीडियो आपको आछ्छा लगा होगा थैंक यू वाचिंग इस वीडियो शेयर एंड सस्क्राइब एव ए नाइस दे तब के लिए तब तक के लिए बाई बाई